हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का प्रजापति स्टडी पॉइंट यूटूब चैनल पर मैं हूँ आपके साथ मनोज कुमार आज की वीडियो में हम रिजनिंग का एक टॉपिक करने वाले हैं उस टॉपिक का नाम है कैलेंडर कैलेंडर से रिलेटिड वो कोश्चन हम करने जा रहे हैं जो की आपकी डैट जैसे वानलीजी आज आपकी डैट है 26 जनुरी तो इसको कौन सा वार होगा तो ये सभी आज की वीडियो में हम डिसकस करेंगे यदि आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं और इस वीडियो के बाद आप कुछ क्वेस्चन खुद से करते हैं तो मैं गरंटी लेता हूँ आप विदिन 30 सेकेंड 30 सेकेंड के अंदर आप किसी भी तारिक का वार इसी ली निकाल सकते हैं आपको वीडियो पूरा देखना होगा तो चलिए फ्रेंस वीडियो को स्टार्ट करते हैं यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को आन कर ले ताकि आपको डेली ऐसे वीडियो मिल सकें त तो सबसे पहले हम जानते हैं कि क्या क्या चीजे इसके लिए हमें आवस्यक होंगी तो उन सभी को आपको नौट करना होगा और आपको याद करना होगा याद करने की ट्रिक मैं आपको बताऊँगा तो सबसे पहले इसके लिए आपको बिल्कुल बेसिक से सीखना है वीडियो को skip नहीं करना है ये आप वीडियो को एक step भी मिस करते हैं तो आपके बिल्कुल समझ नहीं आएगा ध्यान से सुन लेना पहले ही तो जन्वरी फर्वरी मार्च से जो आपके माहा दिये हुएं यानि कि जो मन्त हैं इनके code आपको याद करने होंगे ये code बिल्कुल ही आसान है बहुत ज़्यादा आसान है कई लोग बोलते होंगे कि याद नहीं होंगे कैसे याद नहीं होंगे इस वीडियो को दीखने के बाद आप इने भूलोगे नहीं देखो आपको क्या करना है इनको याद करने के लिए 3-3 के pair बनाने होंगे अब याद करो आपको कम से कम 5 बर 10 बस बर इनको revise करना होगा जब भी आपको क्यों करें एक बार लिख लें तो कैसे बोलेंगे दिखिए 0-3-614-625-035 0-33-614-625-035 ऐसे ही मैंने याद किया इनको तो आपको भी ऐसे ही याद करना होगा ठीक है और direct आपको इनको सीधा लिख लेना होगा जब आप 10 से 20 question continue करने लग जाएंगे तो direct आपके याद होगा जिसे मैं बात करूं अगस्त की 2 आप तुरंत बोलेंगे माई का 1 मार्च का 3, December का 5 आप direct इनको बोलेंगे आपको कुछ time तक थोड़ी सी problem आ सकती है तो आप इन्हें 3-3 के pair में याद करें और वीडियो को पॉझ करके सभी को एक बार याद करने के बाद comment box में जरूर लिखें जैसे ही आप लिखेंगे तो आपके याद हो जाएंगे 0-33, 614, 625, 0-35, 0-33, 614, 625, 0-35 करना क्या है आगे 0-33 है पीछे 0-35 है बीच में 614, 625 है बस इतना सा ही है ये तो हो गया आपके January, February यानि महा मन्त के code अब मैं बात कर लेता हूँ आपकी सताब दी यानि century के code ये भी आपके याद करना बेहदासान है कैसे याद करेंगे तो वो आपको याद रखना है और देखिए exam में जो आपके question पूछा जाता है 99% chance है कि वो किसी date से पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा 1900 से आपने exam द 0 होता है याद करना देखियो सबसे पहले आता है 1600 का code कितना है 6 1700 का code कितना है 4 1800 का कितना है 2 1900 का कितना है 0 теперь릴 याद कैसे करोगे तो देखिए 1900 का याद रखो बस 1900 भई काम आता है 1900 का 0 है 1900 से सन को कम करते जाएं और नंबर को बढ़ाते जाएं देखिए सन मेंने कम करा 1800 नंबर 0 से 2 बढ़ गया 1800 से 1700 हुआ नंबर 2 से 4 बढ़ गया तो इसी तरह से याद रखना है 16 17 18 19 आप 4 वर्ड याद रखो 16 17 18 19 और आपके याद हो जाएंगे 6 4 2 0 बाकी आप बोलेंगे आगे तो 1900 के बाद 2000 22 23 24 25 26 27 इसी तरह से ये सभी रिपीट होते रहेंगे तो यही बस आपको दो दो चीज़े हैं जो याद करनी है आप इन्हें अच्छे से याद कर लीजे इसके बाद आपको वार निक मैंने क्या-क्या लिख दिया है पता नहीं क्या-क्या लिखा है आपको तो बस समझना है देखो सबसे पहले मैंने लिखा डी इस डी का मतलब है डेट यानि कि मैं आज की बात करूँ तो 26 तारीक कितनी तारीक 26 इस डी का मतलब है 26 वही आप सिक्वेंसी तो चलेंगे सबसे पहले तारीक लिखोगे आप उसके बाद आप लिखोगे महा यानि कि कौण सा मैना पहला मैना तो महिने को महिना नहीं लिखना है वार्स को उसके आपको कोड़ आने चाहिए बस और कुछ भी नहीं है महिने यानि D day हो गया आपका day आपने लिख दिया 26 महा का code महा का code आपका महा कौन सा चल रहा है January का code कितना 0 कितना code है January का 0 ठीक है उसी तरह से आपका century यानि सताबदी सताबदी कौन सी चल रही है 2000 2000 के लिए code क्या होगा 6 ध्यान से समझना है कि step समझा रहा हूँ आपको और why उसके बाद why यानि कि वर्स आजाती है कौन सी वर्स है तो वर्स है 2019 तो अब 2019 नहीं आप लिखेंगे only 19 कितना लिखेंगे 19 19 राइट उसके बाद लिखेंगे आप leap years यानि कि 2000 से और 19 के बीच में अब तक कितनी leap years आई तो total leap years आई 4 कौन कौन सी 2004 उसके बाद 8 उसके बाद 12 उसके बाद 16 और तो कोई नहीं आई न तो 4 आप याद कैसे करें निकालेंगे कैसे 19 में 4 का भाग दीजे जब तक पूरा पूरा जाता है तो आप leap years निकाल सकते हैं तो यहां तक आपके बास समझ में आई होगी उसके बाद इन सभी को add करके और 7 का भाग दे देना है जो भी सेस्पल होगा वह ही हमारा वार होगा बोलो हम सेस्पल को कैसे पहचानेंगे बैस सबता कहां से सुरू होता है सबता सुरू होता है आपका week सौमवार से तो सौमवार एक नमबर पे मंगलवार दो नमबर पे बुद्धवार तीन नमबर पे इसी तरह से Monday, Tuesday, Wednesday यह सभी आपको करने होगे तो चलिए सबसे पहले मैं आप लोगों को कई को विश्वास नहीं हो रहा होगा कि कैसे निकाल सकते हैं तो सबसे पहले हम आज की ही तारिक देखते हैं कि 26 तारिक 26 जनौरी 2019 को कौन सा वार होगा तो देखो सबसे पहले 26 मैंने 26 को लिख दिया आज़िक इस उसके बाद एक यानि जनौरी का मैना है जनौरी के लिए कौरम कितना जीरो उसके बाद मेरा आता है 2000 यानि वर्स 2000 के लिए code कितना है 2000 के लिए code है 6 यहाँ पर लिखा हुआ है उसके बाद worst कौन सा है 19 यानि 2000 को नहीं लिकूंगा पीछे के only 2 digit आपको लेने हुँगे पीछे के only 2 digit लेने हुँगे ध्यान रखना पीछे के 2 digit लेने 19 लिख लिया बचाए हमें लेना है सेसपल तो यहाँ से 26 को काटकर आप 5 लिख सकते हैं इसे उसी तरह से 7 दूनी 14 14 के बाद कितना बचता है 5 कितना बचता है 5 5 को लिख दीजे अब आप 19 को भूल जाए अब आप इनको add कर सकते है 5 और 5 10 6 और 4 10 10 और 10 कितना होता है 20 20 में 7 से डिवाइड करो 7 दूनी 14 कितना से इस फल बचता है 6 6 किया हो जाएगा हमारा 6 के लिए हो जाएगा सनी वार कितना हो जाएगा 6 के लिए सनी वार तो I hope यह question समझ में आया होगा next question के और हम आगे बढ़ते हैं अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार वीडियो को लाइक करें बहुत वर्क से मैंने आपके लिए question बनाए हैं तो वीडियो को पूरा जरूर देखें 9 माई 1988 का वार हम निकालने वाले हैं ठीके आपके विश्वास नहीं है तो आप अपना मोबाइल खोले और वहाँ से आप इंटरनेट से चेक कर सकते हैं कोड आपको याद करने होंगे दो-तीन बार आप रिवाइज करेंगे कोड याद हो जाएंगे देखो 9 सबसे पहले 9 तारीक को लिखा मै मै का कोड कितना 1 याद कि कैसे याद कि आपने 0, 33, 614 4 था जो 4 वो जून को दर्सा रहा है तो एक किसको दर्साएगा माई को दर्साएगा एक लिख लिया 1900 का कोड कितना 0 उसके बाद वर्स लिखने है वर्स कितनी है 88 88 को एजिटीज लिखा 88 में कितनी लीप वर्स आई होंगी 88 में लीप वर्स आई होंगी 22 कितनी वर्स लीप वर्स आई होंगी 88 में 22 लीप वर्स आई होंगी divided कर दिया मैंने 7 से अब मैं काटना शुरू करता हूँ तो देखे 88 70 से उपर कोई भी संक्या हो तो 70 को तो एक बार निकाली दीजिए क्योंकि 70 में हम देखेंगे तो सेसफल 0 बचेगा इससे बढ़िया है उसको एक बार निकाली ने बचता कितना है मेरा 18 7 दूनी 14 मैंने हैंसे 4 लिया कितना लिया मैंने हैंसे 4 लिया और 4 के बाद देखिए 22, 22 से कितना मिला मुझे 1 मिला, 4 और 1 कितना हो गया, 5, 5 और 1 यहां से मिला, 6, 6 और उसके बाद मेरा कितना बच जाता है, उसके बाद 9 और 6 कितना बच जाता है, 15, 15 में 7 से डिवाइड करूँगा, 14 बाद जाए, 14 में जाएगा, और 1 से स्वल बच जाएगा, उसका म मतलब क्या है मंडे तो यहां तक आपको समझ में आया चलिए next question दिखते हैं next question क्या होगा 21 अप्रेल 1526 पानिपत का प्रतम युद्ध बावर और इबराहीम लोदी के मद्दे जिसमें इबराहीम लोदी की हार हुई थी तो यहां से आपको जीके का question भी मैंने आपको याद करा दिया 21 अप्रेल 21 का आपको 21 लिखना है अप्रेल को आपको code लिखना है 614 क्या लिखाता हमने 0,23614 थे 33 तो मार्च को दर्शारा 3-3 उसके बाद 620 को दर्साएगा अप्रेल को और उसके बाद 0 1900 का code आपको देखना होगा कितना है 1500 का कोड़, 1500 देखो अब आप कैसे निकालेंगे 1900, 23, 100, तो यहां मैं आगे जाओंगा 2700 का कोड़ 0 होगा पीछे जाओंगा तो 1500 का कोड़ 0 होगा तो यहां से आप इसली निकाल सकते हैं 26 का मैंने 26 लिख दिया 26 में कितनी leap words आई होंगी 26 में 6 leap words आई होंगी यानि 6 चोके 24, 24 में पूरा भाग जाता है, तो कितनी leap words आई होंगी 6, अब आप इन्हें add करेंगे यहां से पूरा कड़ जाता है और यहां से 6 और 6 बारे बचता है और बारे, और यहां से कितना बचता है 7, 21, 25, 26, यानि में divide करेंगे, तो कितना बचेगा 3, यानि कि बुद्धवार आपका right answer आजाएगा तो यह question मैंने आपके लिए दे रख के हैं अब हम 2 question important है इन question को आप खुद से practice करना वह दिखिए question number आपके लिए है मेरा question number 4, 4 number question को आप खुद से try करना, 5 number question में करा रहा हूँ, ठीके 5 के अंदर 15 अगस्त, 1947 उसके बाद 6 question आपको खुद से try करना होगा खुद से जो ता आप try नहीं करेंगे तो कुछ शमाज में नहीं आएगा 15 अगस्त, 15 का मैंने 15 लिख लिया अगस्त का 2, देखिए मैंने कैसे याद करवाय था 0, 33, 614, 625, 0, 35 ठीक है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 यानि अगस्त का कितना हुआ code number 2, 1900 का code 0 47 को as it is 47 में कितने लिख और साते हैं 11, 11, 4, 44 तक भाग जाता है तो 15 में से कितना 7 से divide करूँगा 6, 4, 1 बचेगा 47 में से 47 को करूँगा तो 7, 42, 5 बचेगा 5 और 2, 7 कैंसिल 11 और 1 कितना हो जाएगा 12, 12 बटे 7 यानि कि 5 बच जाता है 5 को क्या होगा सुकरवार तो question number 4 और 6 खुद से try करना कोई भी question doubt आपके मन में हो तो आप हमें comment box में comment कर सकते हैं कि दिये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे like करें और अपने friends के साथ share करें मिलता हम आपको next video में तब तक के लिए सबी को जय हिंद, जय भारत